ये कागस की पूंगी बहुत ही मज़ेदार है और इसे बनाना भी बहुत आसान है इसके लिए आपको कागस का 15 सम बाइ 10 सम का टुकड़ा और थोड़ा सा गोन और एक कैची चाहिए पहले इस कागस को मोड़ कर इसका धर्मियानी नुक्ता निकाल लें फिर एक लकीर बनाए इसके दर्मियान में एक छोटा सा फ्लैप हो फिर कैची से फ्लैप छोड़ कर बाकी मानदा पट्टी को काट कर अलग कर ले अब आपके पास एक मुस्तती नुमा कागस बचेगा और इसके दर्मियान में एक छोटा सा फ्लैप होगा फिर एक pencil पर इस कागस को इस तरह लपट ले जिससे के कागस का एक लंबा बेलनुमा tube बन जाएगा और जब कागस पूरी तरह लपट जाए तो फिर pencil को बाहर निकाल ले कागस की सीरे पर गोंद लगाए फिर गोंद को थोड़ी देर सुखने दे और फिर इसे ट्यूब पर चस्पा कर दे इस तरह से एक कागस की पतली नली बन जाएंगी और इसके एक सिरे पर एक फ्लैप होगा इस फ्लैप को आप अंदर की तरफ मोड़ दे और पास लाएं अब आपकी पुंगी तयार है दूसरे सिरे को मों में रखकर सांस कीचे तो तेज आवज निकलेगी फ्लैप इत्याश करेगा झाल